बच्चों, आज हम वर्णमाला का अगला अक्षर देखेंगे. अगला अक्षर है चण्द। चमगादड, चमगादड मतलब बैट, इंग्लिश में बैट बोलते हैं, ये एक तरह का जानवर होता है. बैट, च से चमगादड, च से चटाई, च से चमच, च से चाई, तो बच्चों, आपने देखा च से कितनी सारी चीज़े होती हैं, च से चपल भी होता है, और च से चमड़ी भी होती है, ये हमारा स्केन, ये जो है स्केन, इसको हम हिंदी में चमड़ी भी बोलते हैं, च से चमड़ी. अब च से आपको एक अच्ची जी कहानी सुनाती हूँ मैं, चांदनी रात थी, और बाहर पेड़ पर एक चमगादर लटक रहा था, च च चमगादर, चांदनी रात थी, बाहर पेड़ पर एक चमगादर उल्टा लटक रहा था, और उसकी आखें खुली हुई थी, चमगादर रात में जाकता है और दिन में सोता है, तो एक चमगादर लटक रहा था एक छोटा सा घर था पेड़ के साथ ही एक छोटा सा घर था और उस घर में चटाई पर चाचा और चाची बैठे थे चाची के हाथ में एक चाय का कप था और चाची चमत से चीनी मिला रही थी चाए में चाए में चीनी चमत से मिला रही थी चाची ने चीनी मिला कर चमत से चाए का कप चाचा को दिया चाए का कप चाचा को दिया और चाचा ने चाए पी ली तो कैसी लगी कहानी बच्चों? मज़ा आया? तो बच्चों हम अब मैं चाती हूँ कि आप अपनी जो किताब है वर्नमाला की वर्नमाला चितरावली उसमें आप पेज 21, 21 पेज 21 में आपको च अक्षर से जुड़े हुए बहुत सारे चीज मिल जाएंगे तो आप वो सारे च अक्षर से जुड़े हुए चीजों को देखेंगे और मम्मा और पापा की मदद से उसे पढ़ेंगे ठीक हैं? च अक्षर से आपको सारे च अक्षर से शुरू होने वाले सारी चीजें आपको उस पेज पेज पे मिलेंगी तो आप मम्मा पापा को बोल कर आप वो चीजों की फोटो आप देखिए उस पेज पे जो है बना हुआ और उसको मम्मा पापा की मदद से पढ़िए कौन-कौन सी चीजें शुरू होती है च अक्षर से ठीक है? ठीक है बच्चों? पेज 21 वर्नमाला चुत्रावली तो आप आज की सेशन यहीं तक फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए का हम अक्षर से बच्चों?